अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. और भाई आज की इस वीडियो में आपको एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन तीन ऐसे फ़ोन के बारे में बताने वाला हूँ जो कि गेमिंग के लिए, कैमरास के लिए काफ़ी अच्छे फ़ोन हैं अंडर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। अच्छी बात यह है स्मार्टफोन की कि रिसेंटली लॉन्च हुए हैं, लोग काफ़ी डिमांड भी वही यही करते हैं कि यार ऐसा फ़ोन बताओ जो हमें रिसेंटली लॉन्च हुआ हुआ हो, गेमिंग के लिए अच्छा हो, कैमरास के लिए अच्छा हो। तो मैंने सोचा भाई क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसे फ़ोन बताऊँगा, अगर आप इन तीनों में से किसी को परचेज़ कर लेते तो आप, और एक और एक फ़ोन मैं ऐसा बताऊंगा, अगर मैं होता आपकी जगह तो मैं इस फ़ोन को डेफिनेटली कंसीडर करता। तो बाकी कौन कौन से फ़ोन है ये तो वीडियो में ही पता चलेगा, लेकिन आप लोगों को एक काम करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पहली बार हो तो सब्सक्राइब लाजमी करना है। आप लोग सब्सक्राइब करते ही नहीं हो, ऐसे बगैर वीडियो देख कर, बगैर सब्सक्राइब किए वीडियो देख कर चले जाते हो आप लोग, तो ये गलत बात है। सब्सक्राइब लाजमी करना, बेल आइकन को प्रेस करना था कि जैसे ऐसे कोई नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और भी बहुत कुछ बताना है आपको। सबसे पहला जो स्मार्टफोन है मेरी लिस्ट में वो है डीकोड की तरफ से आने वाला डीकोड बोल्ट थ्री प्रो। काफ़ी आपने इसका नाम सुना होगा, इसका डिटेल रिव्यू मैंने किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप मेरे चैनल पर जाकर विजिट करके देख सकते हो। नो डाउट यार इस स्मार्टफोन का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है हमें। इस स्मार्टफोन के अंदर एक मीडियाटेक की तरफ से आने वाला हीलियो जी नाइन्टी नाइन वाला प्रोसेसर लगा हुआ है। परफॉर्मेंस को आगे चल के डिस्कस करते हैं। बैक डिज़ाइन की बात करूँ तो जब ये जब लॉन्च हुआ था उन दिनों में आईफोन वाले डिज़ाइन ज़्यादा इन हुए हुए थे, तो हट कर लॉन्च हुआ था, तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट बन जाता है। डीकोड ने एक ऐसे डिवाइस लॉन्च करी थी, इसको रिकमेंड करने की सबसे बड़ी वजह इसका डिज़ाइन है, जो कि यार दूर से देखने में लगेगा गिलास है, लेकिन जैसे जैसे करीब आएंगे इस स्मार्टफोन के रंग सामने आना स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब कि प्लास्टिक की बैक है। और नो डाउट यार काफ़ी एक प्रीमियम, दूर से देखोगे यार एक बेहतरीन फ़ोन पकड़ा हुआ है बंदे ने। तो नो डाउट डिज़ाइन इसका काफ़ी अच्छा है। फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास ये स्मार्टफोन ऑफिशियल लॉन्च हुआ था, डिस्काउंट के बाद फोर्टी वन फोर्टी का भी मिल रहा है। तो आप डिपेंड ऑन कंडीशन, अगर आप यूज़ में बाय करना चाह रहे हो या फिर अगर आप नया बाय करने जा रहे हो, यूज़ में बाय करना है तो यूज़ में भी मिल जाएगा। बाकी इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मौजूद है। इस फ़ोन के अंदर सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ का है, एमोलेड डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस की रेजोल्यूशन भी है। और इस स्मार्टफोन के अंदर अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। आज आजकल ज़्यादा लोग यही डिमांड करते हैं भाई, fingerprint scanner, under display fingerprint scanner हो, साइड माउंटेड ना हो, थोड़ी बहुत पुरानी वाली फील, पुरानी वाली लुक प्रोवाइड करते हैं। तो अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा तो लाइक दोस्तों के आगे थोड़ी चौड़े होंगे हम लोग खोलते हैं। तो नो डाउट यार डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, डिस्प्ले कंटेंट वॉच करना एक्सपीरियंस आपका अच्छा होने वाला है। और जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था डिकोड बोल्ट थ्री प्रो, इसके साथ तीन चार फ़ोन लॉन्च हुए थे। इन्फिनिक्स हॉट फोर्टी था, टेक्नो की कैमन ट्वेंटी सीरीज़ थी, इन्फिनिक्स हॉट फोर्टी सीरीज़ जो भी लॉन्च हुआ था, रियलमी का सी फिफ्टी वन लॉन्च हुआ था डिकोड बोल्ट थ्री प्रो के साथ। तो उन सबसे बेहतर ये परफॉर्मेंस में निकल कर आया था डिकोड बोल्ट थ्री, क्वालिटी इतनी अच्छी प्रोवाइड कर रहा था। तो बाकी इसको रिकमेंड करने की सबसे बड़ी वजह इसका कैमराज भी है दूसरे नंबर पे। नो डाउट यार इसके कैमराज काफ़ी अच्छे परफॉर्म करते हुए नज़र आते हैं। हाँ इससे भी अच्छे अच्छे कैमरा वाले स्मार्टफोन है, बट अपनी प्राइस रेंज के अंदर ये अभी तक मेरी लिस्ट में सबसे बेस्ट फ़ोन है अगर आप कैमराज के लिए बाय करना चाह रहे हो। बैक पर डुअल रेड कैमराज का सेटअप है, पचास प्लस ए आई सेंसर है दूसरा। Ten eighty P thirty F S back से भी वीडियो को शूट करेगा, फ्रंट पे पंच होल है, ten eighty P thirty F S front से भी शूट करेगा, तेरह मेगापिक्सल की सेल्फी है। बाकी तैंतीस वाट की चार्जिंग है इस स्मार्टफोन के अंदर। प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो प्रोज एंड कॉन्स आपकी स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे। अब एक कॉन्स इसका ये है, इसमें एक ही मेमोरी वेरिएंट आता है, बाकी इसके कोई कॉन्स नहीं है, बाकी सारे प्रॉन्स ही हैं। गेमिंग के लिए जहाँ तक बात है तो forty F S, gyro connectivity hardware base, MediaTek Helio G ninety nine इस स्मार्टफोन के अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है जो कि पावरफुल भी है, पावर एफिशिएंट भी है। इस फ़ोन के इस प्राइस रेंज के अंदर सबसे बेहतरीन फ़ोन है जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, डिकोड बोल्ट थ्री प्रो। दूसरे नंबर पर जो स्मार्टफोन आता है वो मेरा पसंदीदा स्मार्टफोन है डिज़ाइन के हवाले से, उसका नाम है टेक्नो का टेक्नो कैमन ट्वेंटी। फोर्टी वन थाउजेंड की प्राइस रेंज के अंदर ये स्मार्टफोन पाकिस्तानी ऑफलाइन मार्केट के अंदर, ऑनलाइन मार्केट के अंदर लॉन्च हुआ था और आजकल डिस्काउंट के बाद मैं वेबसाइट विजिट कर रहा था, थर्टी एट, थर्टी नाइन, फोर्टी का भी मिल रहा है, फोर्टी वन का भी मिल रहा है। तो depend on you what you choose. अगर आप यूज़ में बाय करना चाह रहे हो तो आप तो फिर थर्टी, थर्टी फाइव से फोर्टी के दरमियान ही आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। नया ये स्मार्टफोन थर्टी नाइन, थर्टी एट का भी सेल होता हुआ नज़र आ रहा है डिस्काउंट के बाद ऑफलाइन मार्केट में। ऑनलाइन भी आप प्राइस वजह से मंगा सकते हो, वहाँ पर वो सहूलत है, आप डब्बा खोल के फ़ोन वोन को चेक करके देख सकते हो। तो ये मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी। कोई स्पॉन्सरशिप नहीं है भाई, प्राइस वजह मतलब एक अच्छी वेबसाइट है। तो अगर आप ऑफलाइन की ख्वारी से बचना चाहते हो, वैसे मैं रिकमेंड करूँगा आप ऑफलाइन जाकर परचेज़ करो, इन चक्करों में ना पड़ो। बाकी अच्छी वेबसाइट है वो भी। इसका मुझे ग्रीन वाला कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। इसको रिकमेंड करने का सबसे बड़ी वजह बिकॉज़ ये मेरा पसंदीदा फ़ोन है। अगर मैं होता तो मैं किस फ़ोन को परचेज़ करता वो मैं आपको, आपको आगे वीडियो में ही बताऊँगा, और आपको किस फ़ोन को परचेज़ करना चाहिए। जी हाँ भाई, तीन फ़ोन रिकमेंड करने के बाद भी मैं आपको क्या रिकमेंड करूँगा, कोई एक फ़ोन वो आगे चल के मैं बताता हूँ। बाकी इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी प्रीमियम, काफ़ी नेक्स्ट लेवल वाली फील करवाता है। वाइट और ग्रीन मिक्सचर कलर है, कैमरा बम से ये वाइट है, बाकी नीचे से ग्रीन है। डिज़ाइन थोड़ी बहुत आईफोन थर्टीन, फिफ्टीन, फोर्टीन वाली लुक प्रोवाइड करता है, और अब तो सिक्सटीन भी आने वाला है, तो हो सकता है भाई सिक्सटीन वाली लुक भी प्रोवाइड कर दे। खैर मजाक कर रहा हूँ। बैक प्लास्टिक की है, नो डाउट प्लास्टिक का फ्रेम है, अच्छा डिज़ाइन मुझे लगा था। बाकी जहाँ तक कंटेंट वॉच की बात है, हाँ हायर रिफ्रेश रेट नहीं आता है इस फ़ोन के डिस्प्ले के अंदर। सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंचेस का एक एमोलेड पैनल है, ऊपर आई पी एस ऊपर भी एमोलेड पैनल था, और ये आई पी एस बोल रहा हूँ, ऊपर भी एमोलेड पैनल था डिकोड बोल्ट थ्री प्रो के ऊपर, और उसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी था। तो ये एक पॉइंट डिकोड बोल्ट थ्री प्रो को जाता है। बाकी no doubt always on display इस स्मार्टफोन के अंदर भी अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। बाकी इस स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के लिहाज से अगर मैं बात करूँ तो इस स्मार्टफोन के अंदर मीडियाटेक की तरफ से आने वाला हीलियो जी एटी फाइव वाला पावरफुल पावर एफिशिएंट प्रोसेसर लगा है। फोर्टी एफ एस आपको प्रोवाइड करेगा नॉर्मल गेमिंग। गेमिंग के लिए अगर आप जाना चाह रहे हो तो मैं आपको डिकोड के बोल्ट थ्री प्रो को रिकमेंड करूँगा। इससे बेहतरीन बेहतर गेमिंग परफॉर्मेंस, क्वालिटी ऑप्टिमाइजेशन निकल कर आती है डिकोड बोल्ट थ्री प्रो की टेक्नो कैमन ट्वेंटी से। बाकी कैमरा जिसके भी अच्छे हैं, ट्रिपल एट कैमराज का सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन है, दो मेगापिक्सल का एक डेप है, और तीसरा है क्यू विजय सेंसर है। फ्रंट एंड बैक दोनों से ये ten eighty P thirty F P S रिकॉर्ड करेगा। बफर कितना है, बैक से बैक है, फ्रंट से फ्रंट है, बाकी कोई फ़र्क नहीं है इसके फ्रंट एंड बैक कैमरास के अंदर सेम है। Ten eighty P thirty F S front से भी और बैक से भी। बाकी पंच होल है फ्रंट के, बत्तीस मेगापिक्सल की सेल्फी है, तैंतीस वाट की चार्जिंग ये स्मार्टफोन लेकर आता है। इस स्मार्टफोन में मुझे इतनी ख़ास बात ये नहीं लगी, रिकमेंड करने की कोई ख़ास वजह नहीं लगी, बस इसका डिस्प्ले भी है तो अच्छा लगा। डिस्प्ले एमोलेड पैनल है, बस वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दे सकते थे ये लोग। इसके ऊपर भी मैंने डिटेल में बात करी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप मेरे चैनल पर विजिट करके जाके देख सकते हो टेक्नो कैमन ट्वेंटी रिव्यू। बाकी अच्छा फ़ोन है ये, जब लॉन्च हुआ था मैंने रिव्यू कर दिया था उसी वक्त, अच्छा फ़ोन था अपने टाइम पर। और अभी भी भाई रिसेंटली लॉन्च हुआ, 2023 में ही लॉन्च हुआ है, एंड में नवंबर ऐसे ही कुछ लॉन्च हुआ है, सितंबर अक्टूबर नवंबर के आसपास, बाकी मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। ये स्मार्टफोन आपको थर्टी एट थर्टी नाइन के आसपास देखने को मिल जाएगा। इसको रिकमेंड करने की बड़ी वजह मुझे इसका डिज़ाइन काफ़ी पर्सनली पसंद आया था। इन्फिनिक्स हॉट फोर्टी सीरीज़ के साथ लॉन्च हुई थी, डी कोड का लॉन्च हुआ था, और भी फ़ोन लॉन्च हुए थे, तो टेक्नो कैमन ट्वेंटी का मुझे डिज़ाइन पर्सनली काफ़ी पसंद आया था। बाकी मैंने ऐसे शौक में अपनी लिस्ट में डाल दिया, अच्छा फ़ोन है नॉर्मल यूज़ के लिए, थोड़ी बहुत कैजुअल गेमिंग भी संभाल लेगा। अगर आपको कैमरास के लिए अच्छी डिवाइस चाहिए ना तो वो डी कोड बोल्ट थ्री प्रो को आप कंसिडर कर सकते हो, इससे बेहतर इससे बेहतर कैमरास परफॉर्मेंस है उसकी, और गेमिंग में भी बेहतरीन परफॉर्मेंस है कंपेयर टू टेक्नो कैमन ट्वेंटी। अपने तीसरे और आखिरी डिवाइस की बात करूँ तो इस स्मार्टफोन का नाम है Infinix hot forty. Infinix hot forty recently launch हुई है 2023 के एंड में। हॉट फोर्टी है, हॉट फोर्टी प्रो है, दोनों के ऊपर मैंने रिव्यू किया है, आप मेरे चैनल पर जाकर विजिट करके देख सकते हो। अगर आप इन तीनों फ़ोन में से कोई एक भी बाय करना चाह रहे हो तो आगे चलो मैं आपको सब बताता हूँ यार, टेंशन क्यों ले रहे हो। तो नो डाउट यार ये स्मार्टफोन भी डिज़ाइन के हवाले से पूरा का पूरा आईफोन के ऊपर गया है। वो होता है ना बच्चा जब बोलते हैं माँ बाप के ऊपर, ये माँ पे गया बाप पे गया है, तो मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगा ये स्मार्टफोन पूरा आईफोन पे गया है। तो नो डाउट यार डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, बैक प्लास्टिक की है, फ्रेम भी प्लास्टिक का है, अच्छा लगता है, प्रीमियम वाली फील, प्रीमियम वाली लुक प्रोवाइड करता है। बट उस टाइम पे ये अच्छा लगता था, लेकिन अब इतने डिज़ाइन ये आईफोन वाला आने स्टार्ट हो गए हैं कि बुरा लगना शुरू हो चुका है। तो नो डाउट ये आप पर डिपेंड करता है। ये स्मार्टफोन भी फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास लॉन्च हुआ था, डिस्काउंट के बाद थर्टी एट थर्टी नाइन के आसपास आपको मिल रहा है। अगर आप यूज्ड की तरफ आना चाह रहे हो तो आपको ये यूज़ में मिल जाएगा, लेकिन प्राइस फिर थोड़ी सी डाउन होगी। मैं आपको बॉक्स पैक ज़ीरो मीटर की प्राइस बता रहा हूँ, थर्टी एट थर्टी नाइन फोर्टी। बाकी ये लॉन्च फोर्टी वन के आसपास लॉन्च हुआ था, forty one forty two I think forty one का लॉन्च हुआ था। मिल जाएगा आपको ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी, लेकिन मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, रिकमेंड करूँगा आप ऑफलाइन जाके परचेज़ करो, थोड़ी ख्वारी होगी लेकिन चीज़ बेहतरीन मिल जाएगी आपको। बाकी इसको रिकमेंड करने की वजह आईफोन वाला डिज़ाइन है, और दूसरे नंबर पे इसका डिस्प्ले सिक्स पॉइंट सेवेंटी एट इंचज़ का डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस की रेजोल्यूशन है। हाँ, यहाँ पर I P S panel है बट नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मौजूद है और फाइव हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी है। इसका एक मसला मैं आपको बता दूँ, क्योंकि मैं आपको फंसाना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि तो मैं सब बता रहा हूँ फ़ायदे नुकसान जिस जिसके हैं। टेक्नो कैमन 20 मुझे कोई नुकसान अभी तक पता नहीं चला, नहीं तो मैं आपको लाजमी बताता। इस स्मार्टफोन का जो सबसे बड़ा नुकसान है वो धूप में अगर आप बाहर लेकर जाओगे तो 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। इंडोर में आपको मसला नहीं आएगा, लेकिन आउटडोर डे लाइट में आप जाओगे तो डेफिनेटली आपको मसला आएगा। अगर आप धूप वाली जगह में पेपर देने जा रहे हो, फर्रे वर्रे बनाने, चीटिंग के लिए मोबाइल रखना है, तो आपको थोड़ा बहुत इशू आ सकता है इस फ़ोन को लेकर, बिकॉज 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। इंडोर तो कोई इशू नहीं आएगा आपको। बाकी डिस्प्ले वाली साइड की बात करूँ तो एक अच्छा आईपीएस पैनल है, स्मूथनेस वाली फीलिंग आएगी स्क्रोलिंग करते हुए, ब्राउजिंग करते हुए। 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मौजूद है, तो नो डाउट यार आप देख सकते हो इस फ़ोन की तरफ भी। बाकी ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड 13 पर अपडेटेड होगा जब आप इसको परचेस करोगे। मीडियाटेक की तरफ से आने वाला हीलियो जी नाइन्टी नाइन वाला पावरफुल प्रोसेसर लगा हुआ है। 40 F P S gyro connectivity अच्छी देखने को मिलेगी आपको, कोई फ्रेम ड्रॉप, कोई जिटर लैग तो देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, टेक्नो कैमन 20 में देखने को मिलता है, लेकिन मैं आपको गेमिंग के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा उस फ़ोन को, नहीं कैमरास के लिए। डिसेंट सा फ़ोन चाहिए ना आपको, एक बजट के अंदर एक अच्छा फ़ोन, डिज़ाइन अच्छा हो, तो मैं आपको टेक्नो कैमन 20 को रिकमेंड करने के लिए तैयार हूँ। आप देख सकते हो उस फ़ोन की तरफ। बाकी इस स्मार्टफोन की भी बैक के ऊपर ट्रिपल कैमरास का सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का मेन है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है, 0.08 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है या फिर ऑक्सिलरी सेंसर है I think so. Okay, fourteen forty P thirty F S भी आपकी वीडियो को शूट करेगा। अगर आप ज़्यादा क्वालिटी वाली वीडियो को शूट करना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप इस फ़ोन को परचेज़ करो compare to Decode Bolt 3 Pro, Tecno Camon 20। बाकी फ्रंट पे इस स्मार्टफोन के पंच होल है, पंच होल के अंदर 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है, ten eighty P thirty F S आपकी वीडियो को शूट करेगा ये फ़ोन। बाकी इस स्मार्टफोन के अंदर भी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, 33 वाट की चार्जिंग है, बट एक पॉइंट इसको जाता है, इस स्मार्टफोन के अंदर रिवर्स वायर्ड चार्जिंग का भी ऑप्शन है, तो ये काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट मुझे लगा। बाकी देखो, अगर मैं आपकी जगह होता ना, तीनों फ़ोन मैंने आपको बता दिए, टेक्नो कैमन 20, इन्फिनिक्स हॉट 40, तीसरा है सबसे पहला जो था डीकोड बोल्ट 3 प्रो। अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं बाय करता, डिज़ाइन के हवाले से अगर मैं होता तो मैं बाय करता टेक्नो कैमन 20 को। बाकी ओवरऑल अगर फ़ोन को मैं बाय करता तो वो है डी कोड का बोल्ट 3 प्रो, बिकॉज इन तीनों में से, बल्कि इन तीनों में से क्या है, इसके साथ जो और फ़ोन लॉन्च हुए थे, डी, डी कोड की बात कर रहा हूँ, डी कोड बोल्ट 3 प्रो के साथ जो और फ़ोन लॉन्च हुए थे, ये दो भी उनके आगे पीछे लॉन्च हुए थे, तो उनमें से सबसे बेहतरीन ये निकल कर आया था डी कोड का बोल्ट 3 प्रो। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, और आपको एक अच्छी गेमिंग करनी है, देखो हाई क्लास गेमिंग तो तीनों में से भी किसी में से किसी में भी नहीं होगी, बिकॉज 40,000 में जो सिचुएशन क्रिएट हुई हुई होती है तो यही आ रहा है भाई आजकल। <clears throat> तो अगर आप 40,000 में एक बजट एक अच्छा फ़ोन बाय करना चाह रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा डी कोड के बोल्ट 3 प्रो को। कैमरास की क्वालिटी, कैमरास के रिजल्ट उसके ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन आपको हाई डेफिनेशन में, हाई क्वालिटी में आपको वीडियो को शूट करनी है तो आप definitely Infinix Hot 40, because 1440p का ऑप्शन है इस स्मार्टफोन के अंदर। बाकी डी कोड बोल्ट 3 में ten eighty P thirty F P S. बाकी जायरो ए आई एस का सपोर्ट तो किसी तीनों में से किसी फ़ोन के भी नहीं है, फिर आपको थोड़ा सा बजट बढ़ाना पड़ेगा। अगर आपको उनके ऊपर भी वीडियो चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट करके बताओ, मैं अच्छे से ढूंढ ढांड के फ़ोन लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए।
बाकी आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। ये तीनों स्मार्टफोन आपको बॉक्स पैक चालीस हज़ार के अंदर अंदर देखने को मिल जाएंगे आराम से। बस डी कोड बोल्ट थ्री फोर्टी फोर्टी वन के आसपास देखने को मिल सकता है। ऑफिशियल इसकी प्राइस फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ है। अगर आप यूज्ड में इन तीनों में से किसी एक को लेना चाहो तो फिर थोड़े से प्राइस इसकी नीचे आ जाएगी डिपेंडिंग ऑन कंडीशन। वैसे इस स्मार्टफोन की प्राइस इतनी कम नहीं होगी क्योंकि अभी रिसेंटली लॉन्च हुए हैं तो हालत भी इतनी ख़राब नहीं होगी, सही होगी। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मैंने आपको बता दिया अगर मैं होता तो मैं डी कोड की बोल्ट थ्री प्रो को बाय करता, तो आप भी कर लो फटाफट से। इन तीनों का डिटेल रिव्यू मैं अपने चैनल पर रिसेंटली अपलोड किया हुआ है, आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो हमेशा की तरह लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब लाजमी करना, पर सब्सक्राइब नहीं करते उतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना था कि जैसे ही कोई नई वीडियो उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मैं मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में किसी और फ़ोन के रिव्यू के साथ, किसी और फ़ोन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।